टीम इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच पांच मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज का दूसरा टी ट्वेंटी मुकाबला तिरुवनंतपुरम के ग्रीनफील्ड इंटरनेशनल स्टेडियम में खेला जा रहा है और इस मुकाबले में टीम इंडिया के सलामी बल्लेबाज yashasvi jaiswal ने धागा खोल दिया है ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाजों का। हालांकि yashasvi jaiswal आउट हुए, लेकिन एक शानदार पारी खेलकर, एक आतिशी पारी खेलकर टीम को एक अच्छी स्थिति पर पहुंचाकर उन्होंने अपना विकेट गंवाया है। yashasvi jaiswal की पारी का पूरा हाईलाइट इस Video में देंगे, Video का एंड तक जरूर देखिएगा। yashasvi jaiswal की पारी पर आप क्या कहना चाहेंगे, अपनी राय कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। दरअसल टीम इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच दूसरा टी ट्वेंटी मुकाबला तिरुवनंतपुरम में खेला जा रहा है और इस मुकाबले में टॉस ऑस्ट्रेलिया के कप्तान मैथ्यू वेड ने जीता, पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया और भारतीय टीम की तरफ से yashasvi jaiswal और रुतुराज गायकवाड़ ने ओपनिंग की। yashasvi jaiswal ने शानदार पारी खेली है, अर्धशतक बनाया उन्होंने। 25 गेंदों में, मात्र 25 गेंदों में 53 रनों की शानदार और आतिशी पारी उन्होंने खेली। 9 चौके yashasvi jaiswal के बल्ले से हमें देखने को मिला, 2 छक्का इस दौरान उन्होंने अपनी पारी में लगाए। 212 की स्ट्राइक रेट से उन्होंने रन बनाया। हालांकि वो एक बड़ी पारी खेल सकते थे क्योंकि 6 ओवर के अंदर ही उन्होंने अब 50 रन पूरे किए और अपना विकेट भी गंवा दिया। मलाल जरूर होगा फैंस को भी और yashasvi jaiswal को भी कि एक बड़ी पारी वो जरूर खेल सकते थे, शतक लगा सकते थे, लेकिन टीम को जैसी शुरुआत की आवश्यकता थी वैसी शुरुआत yashasvi jaiswal ने जरूर दिलाई। yashasvi jaiswal की पारी पर आप क्या कहना चाहेंगे, कमेंट करके जरूर बताएं।